Hi hello guys, welcome back to my channel tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। करीबन six tips and tricks share करूँगी। सभी आपको बहुत ही कमाल के लगने वाले हैं, एक से बढ़ के एक लगने वाले हैं। और ये आप ये देख रही हो सिंक में मैं बिस्किट के पैकेट डाल के क्या कर रही हूँ, तो ये तो आप पूरा वीडियो देखोगे जब भी आपको समझ में आएगा। और ये मैं क्या कर रही हूँ, छिलके के, संतरे के छिलके का मैं क्या करने वाली हूँ, और जैसे चाय हमारे घर में बच जाती है तो उसका हम किस तरह से यूज करें, हमें मतलब पैसों की सेविंग कर सकते हैं। जो हमें छोटी छोटी tips and tricks बताते हैं ना, वो टाइम की सेविंग और पैसों की सेविंग बहुत ही आसानी से हो जाती है। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा जब भी आपको समझ में आएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं टिप नंबर वन। तो टिप नंबर वन है, जैसे हमारे सभी के घर में बर्तन होते हैं तांबे के, तो ये पूजा पाठ में काम आते हैं। तो इनको साफ़ करने में हमें क्या करना पड़ता है, जैसे हमें मार्केट से या तो पीताम्बरी लानी पड़ती है, पीताम्बरी लाते हैं तो आप सभी को पता पैसा लगता ही है। और जैसे हम घर में साफ़ करने बैठते हैं तो हमें घंटों टाइम लग जाता है इसको साफ़ करने में। तो ऐसा आपको कोई झंझट नहीं करना, ना मार्केट से आपको पीताम्बरी लानी है और ना ही घंटों देर तक आपको इनको साफ़ करने बैठना है। आपके जैसे बिल्कुल आपको हाथ भी नहीं लगाना है, हल्के हल्के हाथों से आपको ये साफ़ हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसमें गेहूं का आटा ले लेना है। सिंपल गेहूं का आटा सबके घर में होता है। हल्दी पाउडर ले लेना है एक चुटकी, और नमक भी एक चुटकी डाल देना है। बस इतने ही सब कुछ मैंने डाला है। और आप फिर आप क्या करना है, आपको जैसे वाइट विनीगर होता है सभी के घर में होता है, तो वाइट विनीगर है आधा ढक्कन के लगभग डाल देना है इसमें। बस वाइट विनीगर हो ना हो तो आप नींबू डाल सकते हो, वाइट विनीगर ना हो तो। फिर इसमें हल्का सा पानी डाल देंगे ताकि इसका घोल बन जाए, तो इसमें पानी डालेंगे। और फिर हमें नेक्स्ट जो जो ज़रूरी चीज़ है ना वो क्या करनी है, आपको क्या डालना है, जैसे आपको छाछ डाल देनी। छाछ ना हो तो दही तो सभी के घर में होता ही है। तो आपको क्या करना है, देखिए मैंने अभी हाथ लगाया, इसमें ही इसका कलर निकलने लगा है, यानी साफ़ होने लगा है। और ये मैंने आधा छिलका है ना नींबू का लिया है, ये रस निकला हुआ है, और फिर बाद में इसमें मैं छाछ डाल दे रही हूँ। और इसको फिर इस तरह से क्या करूँगी, हल्के हल्के हाथों से मैं ये पेस्ट बनाया ना वो सब मतलब इसके पूरे इसके लगा दूँगी, जो थाल है ना उसके पूजा की थाल है उसके लगा दूँगी। और जो लोटा है पूजा का उसके भी मैं इसके लगा दूँगी, यानी लेप दूँगी पूरा इस तरह से कोट कर दूँगी। और फिर बाद में इसको क्या करूँगी, हमें घिसने नहीं बैठना है। आपको क्या करना है, इसको पाँच से दस मिनट के लिए इसको छोड़ देना है लेप करके। तो ये नींबू से मैं आपको थोड़ा थोड़ा हल्का से घिस के दिखा रही हूँ। तो ये मैंने छाछ डाली है, ये सब कुछ मैंने मिक्सर बनाया है ना, उससे क्या है कि बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। आप यदि बैठना नहीं चाहते हो रख के तो क्या करें, नींबू ले लीजिए और इसे घिसते रहिए। पाँच से दस मिनट में आपके बिल्कुल चमक उठेंगे ये जो बर्तन है, पीतल के हो या जैसे आपके तांबे के हो। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, ये लोटा है ना जिसको नींबू से घिस रही हूँ आसानी से। मैंने पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दिया था, उसके बाद में मैं इसको घिस रही हूँ ना तो बहुत ही ईजी से घिस नहीं रही है, हल्के हल्के हाथों से मैं कर रही हूँ और बहुत ईजी से कलर निकल गया है।
और सबसे अच्छी बात है कि इसको साफ़ के करके हम रखेंगे ना तो ऐसे नहीं है कि आप जैसे हवा के संपर्क में आते हैं बर्तन तो बहुत जल्दी काले पड़ जाते हैं तो ये काले भी नहीं पड़ेंगे। इसे साफ़ करके रखोगे ना तो आपके बर्तन काले भी नहीं पड़ेंगे। तो आप क्या करें, ये छाछ का यूज़ कर लीजिए। छाछ दही तो हमारे सबके घर में होता ही है। और जो हमने जो भी चीज़ इसमें यूज़ की है, इसमें कोई पैसा खर्च नहीं होने वाला, सभी से आप इसको साफ़ कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो देख सकते हो इसकी थाल है, इसके अंदर हमने लिखे हुए हैं, तो उन्हों को साफ़ करने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने थोड़ा आपको क्या है कि बताया है कि आप यदि साफ़ करना चाहो तो बहुत ही ईजीली आप इसको साफ़ कर सकते हो। और इस इसको बैक साइड से और फ्रंट साइड से आप देख सकते हो कितना फ़र्क नज़र आ रहा है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आएगी तो आप इसको ज़रूर करके देखिएगा, इस चीज़ को अप्लाई ज़रूर करके देखिएगा। टिप नंबर सेकंड है, टिप नंबर सेकंड है वो है चाय से लेके। तो चाय तो अक्सर सभी हम पीते ही हैं, डेली पीते हैं, लेकिन चाय को इस तरह से वेस्ट समझ के नहीं फेंकना, आप गार्डन में डाल सकते हो। लेकिन आज मैं ऐसा कुछ नहीं बताने वाली हूँ, आज मैं बताऊँगी जैसे चाय है उसमें मैंने क्या किया है, पानी डाल दिया है और फिर बाद में वेस्ट चाहिए उसमें और हल्दी डाल दी, आधा चम्मच के लगभग मैंने हल्दी डाल दी है और इसमें अब मैंने नमक डाल दिया है। तो ये सब चीज़ें डाल दी है और फिर बाद में हमें क्या करना है, इन्हों को मिला लेना, अच्छे से मिला लेना है। और इंडक्शन पे मैं क्या कर रही हूँ, गर्म होने के लिए रख दूँगी, इसको अच्छे से गर्म होने के लिए रख रहे हैं। तो ये देखिए हमारे चांदी की पायल होगी या चांदी की मूर्तियाँ हो गई, तो कई चीज़ें हमारे घर में होती है, चांदी की हो, हो या जैसे आपकी गोल्ड की हो, सिल्वर हो या गोल्ड हो, जो भी हो उसको आप बहुत ईजिली साफ़ कर सकते हो। इसमें जो हमने बनाया ना, जो वेस्ट चाय थी उसका हमने हल्दी डाली है, नमक डाली है और कुछ नहीं डाला है। और इसमें क्या कर रही हूँ मैं, इसको डाल दूँगी, गर्म होने लगा है इसमें और इसको मैं डाल दे रही हूँ। तो इसको डाल देंगे ना तो इसको बॉईल होने देंगे, यानी पानी को खोलने देंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसमें दो नींबू के छिलके डालेंगे, आधा आधा दो नींबू के छिलके थे तो ये मैं छिलके डाल दे रही हूँ। इसमें रस हल्का हल्का होगा, नहीं रस नहीं डाला है मैंने। और ये बॉईल होने लगी है, देख सकते हो। और मैंने बंद कर दिया इंडक्शन। और इसका मेल है ना बिल्कुल ढीला हो चुका है, जो हमारे पायल में मेल भर जाता है ना वो बहुत ढीला हो जाता है। और नींबू के छिलके से हम इसको रफ करेंगे ना हल्के हल्के हाथों से, बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। आप नींबू के छिलके नहीं लेना चाहते हो तो जैसे हम ब्रश करते हैं ना ब्रश, तो उससे आप साफ़ कर सकते हो, बहुत ईजिली निकल जाता है। इसमें गंदगी जमा होगी, जो मेल जमा होगा ना बहुत ईजिली निकल जाएगा और आपकी पायल है ना बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी, जैसे आप मार्केट से लेके आए हो ना जैसी पायल हो जाएगी। तो गाइस आप ये करके देखिएगा, जैसे आप मूर्तियाँ हो, भगवान की मूर्तियाँ हो या पायल हो, चांदी की पायल हो, गोल्ड की ज्वेलरी हो, कुछ भी हो, तो उन्हों इस तरह से साफ़ कर सकते हो। बहुत ही इजीली से साफ़ हो जाता है, इनमें चमक आ जाती है और इन इनके अंदर जो मेल जम जाता है ना वो बहुत ही इजीली ढीला होकर निकल जाता है, यानी बिल्कुल ढीला हो जाता है, इसमें मेल होता है वो फूल जाता है, तो बहुत ईजीली निकल जाता है। और इसकी शाइनिंग देखिए, पायल की शाइनिंग आप देख सकते हो कैसी नज़र आ रही है, जैसे हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं ना, न्यू न्यू होती है, वैसी न्यू न्यू नज़र आ रही है। तो इस तरह से आप भी ये क्या करें, अब मैंने इन्हों को अच्छे से साफ़ कर लिया है और इनको धो लिया है।
अब इस पानी को मैं फेंकने वाली नहीं हूँ, इसको मैं डालूँगी गार्डन में जहाँ हमारे पीछे बाड़ी करी हुई है उनमें डालने वाली हूँ। तो जब भी आपको इस तरह से काम लेना है, फेंकना नहीं है। हमने पाइल भी साफ़ कर लिया और इस पानी को भी हम गार्डन में, गमले में जो आप मनी प्लांट प्लांट लगा रखे हो कुछ भी, तो उनमें डाल दीजिए इन्हों को। तो I hope आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। टिप नंबर थर्ड है वो जैसे हमारे संतरे के छिलके हैं, जैसे इस टाइम संतरे आ रहे हैं, कीवी आ रहे हैं, कीनू आ रहे हैं, तो क्या करें, इन्हों के छिलके इस तरह से वेस्ट समझ के ना फेंकिए, बहुत ही काम के होते हैं इन छिलकों को। आप चाहो तो इन्हों की जो खुशबू होती है ना बहुत ही अच्छी होती है, इनकी फ्रिक्वेंसी बहुत ही अच्छी होती है। तो इनको जैसे आप अपने कपड़ों में रख सकते हो, कपड़ों में बहुत ही अच्छी स्मेल आएगी। और जैसे शूज़ में क्या होता है कि हम धो नहीं पाते डेली की डेली, मतलब सप्ते में महीने में भी नहीं धो पाते, क्योंकि हम रोज़ ही इनको डेली यूज करते हैं, तो इनमें स्मेल सी आने लगती है। तो इन इन छिलकों को आप इनमें ढक दीजिए और जब पहनेंगे ना तो वो स्मेल जो आप पहनेंगे ना तो स्मेल भी नहीं आएगी पैरों में और इसकी खुशबू इसमें बनी रहेगी। तो आप इस तरह से फ्री का जो परफ्यूम का काम करेगा, मतलब एक फ्री का है, क्योंकि इन्हों को कचरा समझ के हम फेंक देते हैं। इन्हों को आप इस शूज़ में रखिए, जब आप शूज़ पहनो तो इनको निकाल दीजिए और जब शूज़ खोल दो तो दोबारा संतरे के छिलके इसमें रख दीजिए, कभी भी इनमें बदबू नहीं आने वाली आपके शूज़ में। तो इस तरह से कर सकते हो गाइस। और भी मैंने बहुत ही अच्छे अच्छे आइडिया बताए हैं आपको शूज़ को बिना धोए साफ़ करने के। यदि आपने नहीं देखी हो tips and tricks तो उनके वीडियो के लिंक भी मैं इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके देख लीजिएगा गाइस, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। और ये आज मैं tips बता रही हूँ वो तो बिल्कुल फ्री का है, बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट में आपको ये मिल जाएगा। तो I hope आपको ये भी टिप पसंद आई होगी। टिप नंबर फोर है, टिप नंबर फोर है वो है कैंची से लेके। कैंची तो हम सभी घर में रखते हैं और ये रखी रखी में क्या हो गया, जंग सी लगने लगी। तो जंग सी इसमें जंग ना लगे तो उसके लिए क्या करना, आपको वेसलिन लेनी है, हल्की सी वेसलिन ले ले रही हूँ मैं और इसके दोनों साइड में लगा दूँगी। तो इसके वेसलिन से क्या होगा, इसमें धार भी तेज़ होगी इससे और इसमें जो जंग लग जाती है ना वो जंग भी नहीं लगेगी, क्योंकि चिकनाहट आप लगा के रख दोगे ना किसी भी, जैसे बर्तन पे, लोहे का बर्तन हो गया किसी पे भी, तो वो क्या है जंग नहीं लगती है। और इस तरह से आपको लोहे का जूना ले लेना है और इसके ऊपर रफ करना है। तो इससे क्या होगा, इसकी जंग भी साफ़ हो जाएगी और फिर बाद में इसकी धार भी तेज़ हो जाएगी। तो लोहे का जूना आपके पास रखा हो तो आप लोहे के जूने से कैंची की धार तेज़ कर सकते हो गाइस। नाइफ हो गया, कैंची हो गया, तो इनकी धार है ना आप इससे बहुत ही ईजिली तेज़ कर सकते हो। लोहे की, लोहे से लोहा जैसे भिड़ता है तो उससे क्या होता है कि एक तेज़ बनाता है, मतलब ये धार बढ़ जाती है। तो इसकी धार आप इस तरह से भी तेज़ कर सकते हो। और जैसे इसके अंदर जंग लग गई है ना, जंग लग गई है वो बहुत ही ईजिली से निकल भी जाएगी। तो ये हमारी कैंची भी अच्छे से साफ़ हो गई है और इसकी धार भी लग गई है। तो वेसलिन हो तो वेसलिन से ये काम होगा, इसमें जंग नहीं लगेगी। दोबारा हम इसको रखेंगे तो जंग नहीं लगेगी बिल्कुल भी इसमें। तो ये I hope आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा, क्योंकि देखिए हमारी कैंची तो बिल्कुल साफ भी हो गई है और इसकी जो धार है वो भी तेज़ हो गई है।
तो ये हमारी कैंची बिल्कुल ठीक हो चुकी है। अब है tip number five. Tip number five है, वो है सिंक से लेके। तो गैस ये टिप तो आपको बहुत ज़्यादा ही कमाल की लगने वाली है। जैसे हमारी जाली लगी होती है ना सिंक में, इसमें क्या होता है, कॉकरोच, कीड़े मकोड़े आने का डर होता है, जोक, तो इस तरह की चीज़ें आने का डर होता है। तो आपको क्या करना है, इस तरह के रेपर होते हैं ना, जैसे बिस्किट के रेपर हो गए या जैसे चिप्स के रेपर हो गए, तो ऐसे ही फेंक देते हैं। उसकी जगह आप क्या करें, इन्हों को जैसे आप बर्तन भी साफ़ करते हैं तो हमारे जो नल होते हैं ना, जो हम सब ये इसका कचरा जाता है वो जाम हो जाते हैं अंदर जाके, तो गन जो छोटा छोटा कचरा जाता है वो ना जा पाए और इसी का ही मैं इंतज़ाम कर रही हूँ। तो इस तरह की शिकायत रहती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह का रेपर लेना है और फिर बाद में आपको क्या करना है, एक पिन लेनी है और गैस पे आपको इस तरह से पिन गर्म करके इसके छेद कर देने हैं, बारीक बारीक छेद कर देना है। तो बारीक बारीक छेद कर देंगे तो हम उस जाली पे लगाएंगे तो इसमें पानी इजीली चले जाएगा और जो हम बर्तन साफ़ करेंगे जो कचरा होगा वो ऊपर ही रह जाएगा। यदि आपकी जाली नहीं लगी हुई हो यहाँ पे तो आप इस तरह से कर सकते हो और फिर बाद में आप बर्तन साफ़ करिए, आपका एक्स्ट्रा कचरा ऊपर ही रह जाएगा। और आप रात में इसको लगा के रखिए, जब सो ना बर्तन वर्तन सब साफ़ कर लो, उसके बाद में इसको लगा के रखिए, आपकी कॉकरोच, कीड़े मकोड़े या जो ऐसी कोई चीज़ें आती हो तो बिल्कुल भी सिंक के ऊपर नहीं आ पाएगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। देखिए मैं नल चला के दिखा रही हूँ तो पानी बहुत ईजीली से जा रहा है। तो आपको टिप कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। अब है टिप नंबर सिक्स, वो है बरनी से लेके। बरनी हम इस तरह की यूज करते हैं, इसमें अचार वचार सब डालते रहते हैं, तो हम सोचते हैं कि दूसरा अचार इसमें बनाते हैं तो इसकी स्मेल कैसे निकालें, तो इसकी स्मेल हमारे इस बरनी में से बिल्कुल रिमूव हो जाए, इसलिए आपको क्या करना है, इस तरह से पेपर लेना है, न्यूज़पेपर, और इसको रख देना है न्यूज़पेपर को इसमें, और दो एक से दो दिन के बाद में इसमें से निकाल लेना है। इसमें बरनी में से एक दो दिन बाद में आप न्यूज़पेपर को निकाल लेना है। न्यूज़पेपर से क्या होगा, इसके अंदर जो स्मेल होगी ना अचार की, पहले वाला जो स्मेल होगा, स्मेल होगी, बैड स्मेल होगी, वो बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको सभी टिप पसंद आई होगी।
तो मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन घंटी को दबाना मत भूलिएगा। और कमेंट बॉक्स में ये भी बता सकते हो सबसे बेस्ट वाली tips and tricks कौन सी लगी। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो वीडियो में तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर देती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल ही शाम के पाँच बजे इसी टाइम। तो बाय एंड टेक केयर।